पीएम मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर का उद्घाटन किस शहर में किया? A Patna, B Varanasi, C Lucknow, D Ahmedabad. Answer Varanasi. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी में दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर स्वर्वेद महामंदिर का भी उद्घाटन किया। यह एक सात मंजिला मेडिटेशन सेंटर है जो दुनिया में सबसे बड़ा है। नवनिर्मित स्वर्वेद महामंदिर तीन लाख वर्ग फीट में फैला है। इस सेंटर में एक साथ बीस हजार लोग योग सेशन में भाग ले सकते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अ सोलह दिसंबर, बी सत्रह दिसंबर, सी अठारह दिसंबर, डी उन्नीस दिसंबर। आंसर अठारह दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस प्रतिवर्ष अठारह दिसंबर को मनाया जाता है। ये दिवस प्रवासियों के सामने आने वाली चुनौतियों के समाधान में महत्वपूर्ण योगदान की सराहना करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 2023 का थीम सुरक्षित प्रवासन को बढ़ावा देना, प्रमोटिंग सेफ माइग्रेशन है।
किस भारतीय ने हाल ही में अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन पर सफल चढ़ाई की? A Arunima Sinha, B Lavraj Singh Dharmashaktu, C Sheikh Hasan Khan, D Anshu Jamsenpa. Answer Sheikh Hasan Khan. Kerala सरकार के कर्मचारी शेख हसन खान ने अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन फतह कर लिया है। उनके द्वारा फतह की गई यह पांचवी सबसे ऊंची चोटी है। माउंट विंसन समुद्र तल से चार हजार आठ सौ बानवे मीटर सोलह हजार पचास फीट ऊपर है। माउंट विंसन के अलावा खान ने चार अन्य ऊंची चोटियों, एशिया में माउंट एवरेस्ट, उत्तरी अमेरिका में माउंट डेनाली, अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो और यूरोप में माउंट एल्ब्रस पर विजय प्राप्त की है। टेस्ट क्रिकेट में 500 या उससे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज कौन बने हैं? A Adam Zampa, B Ravindra Jadeja, C Nathan Lyon, D Ravichandran Ashwin. Answer Nathan Lyon. Explanation. Australia के अनुभवी spinner Nathan Lyon test cricket में 500 या उससे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज बन गए हैं। पाकिस्तान के खिलाफ पैर टेस्ट में उन्होंने यह उपलब्धि हासिल की। वह ऑस्ट्रेलिया की ओर से 500 या उससे अधिक विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज बन गए हैं। ऑस्ट्रेलिया की ओर से सिर्फ शेन वॉर्न 708 और ग्लेन मैकग्रा पाँच उनसे आगे है। आईपीएल टीम मुंबई इंडियंस ने किसे अपना नया कप्तान नियुक्त किया है? A Surya Kumar Yadav, B Jasprit Bumrah, C Hardik Pandya, D Ishan Kishan. Answer Hardik Pandya. Explanation. Mumbai Indians की टीम ने आईपीएल 2024 सीजन के लिए होने वाले ऑक्शन से पहले अपनी टीम में एक बड़ा बदलाव किया है। मुंबई इंडियंस ने रोहित शर्मा को हटाकर हार्दिक पांड्या को टीम का कप्तान नियुक्त कर दिया। हाल ही में मुंबई ने गुजरात की टीम से हार्दिक पांड्या के लिए ट्रेड डील किया था।
हाल ही में किस संस्थान द्वारा पानी से आर्सेनिक और धातु आयनों को हटाने के लिए अमृत नैनोस्केल आयरन ऑक्सी हाइड्रोक्साइड विकसित किया गया है?
A IIT Gandhidham, B IIT Jodhpur, C IIT Mumbai, D IIT Madras. Answer IIT Madras. Explanation: IIT Madras द्वारा पानी से आर्सेनिक और धातु आयनों को हटाने के लिए अमृत नैनोस्केल आयरन ऑक्सी हाइड्रोक्साइड विकसित किया गया है। जब अमृत नैनोस्केल आयरन ऑक्सी हाइड्रोक्साइड में से पानी गुजारा जाता है तो यह आर्सेनिक को हटा देता है।
प्रतिवर्ष राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? ए 11 दिसंबर, बी 12 दिसंबर, सी 13 दिसंबर, डी 14 दिसंबर। आंसर 14 दिसंबर। एक्सप्लेनेशन: प्रतिवर्ष 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन के बारे में सार्वजनिक जागरूकता बढ़ाने के साथ साथ लोगों को ऊर्जा बचाने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए समर्पित है। वर्ष 1991 से राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस 14 दिसंबर को मनाया जा रहा है।